हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों, आप 4000 घंटे की watch time आप अपने ही short video से कंप्लीट कर पाओगे। जी हाँ दोस्तों, अपने चैनल के 4000 घंटे की watch time जो मोनेटाइजेशन के लिए जरूरी होता है उसे आप अपने ही short video से कंप्लीट कर पाओगे। तो गाइस, किस तरह से कंप्लीट करोगे अपने चैनल के 4000 घंटे के watch time को, क्या प्रोसेस है, इस वीडियो में मैं आपको सारी चीजें डिटेल्स में बताऊंगा। बस आप इस वीडियो को पूरा कंप्लीटली देखते जाइए। तो गाइस चलिए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आप सबसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि यार इस चैनल पर पहली बार विजिट किए हो तो यार चैनल को Subscribe करके बेल नोटिफिकेशन बटन पे ऑल क्लिक कर देना, इसी तरह की इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो गाइस चलिए आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस अपने short video से चैनल के 4000 घंटे की watch time को कंप्लीट करने की प्रोसेस जानने से पहले आपको एक छोटा सा चीज जानना है। आज से कुछ दिन पहले आप सबको पता होगा कि आज से कुछ दिन पहले यूट्यूब ने एक अपडेट लाया था जिसमें उन्होंने कहा था कि अब जो है YouTube short video से चाहे वो डिस्क्रिप्शन हो या चाहे comment में पिन किया हुआ हो, जो भी लिंक है वो सभी लिंक को यूट्यूब हटा देगा। कोई भी लिंक वहां पर अगर रह भी जाता है तो वो क्लिकेबल नहीं होगा। तो गाइस अब यूट्यूब का ये कहना है कि अब से जो है हम short video में आप लिंक डाल पाओगे, लेकिन आपके उस वीडियो के रिलेटेड अपने ही चैनल के किसी लॉन्ग वीडियो के लिंक को डाल पाओगे। तो गाइस इससे फायदा ये होगा कि आप जब अपनी short video में अपने लॉन्ग वीडियो के लिंक को डालोगे, अपनी लॉन्ग वीडियो को short video के साथ लिंक करोगे, तो इससे जो है यूट्यूब पर जो भी ऑडियंस आपके short video पर आएगा वो उस लिंक पर क्लिक करके आपकी लॉन्ग वीडियो में भी आएगा और आपके लॉन्ग वीडियो में जो है watch time देगा। आपके चैनल के 4000 घंटे की watch time जो है वो कंप्लीट होगा। क्योंकि दोस्तों short video की रीच जो है बहुत ज्यादा होता है और short video बहुत तेजी से वायरल होता है। जब short video वायरल होता है, तेजी से उसकी रीच ज्यादा होता है, तो लोग short video जब देखेंगे, एक ऑडियंस आपके short video पर आएंगे, तो आपकी वीडियो किसी लॉन्ग वीडियो के आपके चैनल के किसी भी लॉन्ग वीडियो जब आपके उस short video के साथ लिंक रहेगा तो आपकी short video में जहां पर सब्सक्रिप्शन Subscribe Button होता है उसी के नीचे आपको वहां पर आपकी एक वीडियो दिखेगा। जैसे आप यहां पर स्क्रीन पर देख पा रहे हो उसी तरह की एक वीडियो दिखेगा। उस पर जैसे ही क्लिक करेगा तो वो सीधे रिडायरेक्ट होकर आपकी लॉन्ग वीडियो में लेकर जाएगा और लोग आपकी लॉन्ग वीडियो को देखेंगे। इससे आपकी चैनल का watch time जो है बढ़ेगा। तो गाइस अब आपको हम प्रोसेस बताएंगे कि आप अपनी short video में किस तरह से अपनी वीडियो लॉन्ग वीडियो के लिंक को जो है डालोगे, वहां पर अपनी लॉन्ग वीडियो को short video के साथ लिंक करोगे, वो प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। तो गाइस अपने short video के साथ लॉन्ग वीडियो को लिंक करने के लिए, short video के साथ लॉन्ग वीडियो को रिलेट करने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको अपने फोन के जो क्रोम ब्राउजर होता है उसी क्रोम ब्राउजर को आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको थ्री डॉट मिलेगा, इसी थ्री डॉट पे क्लिक करके यहाँ पर आपको नीचे एक डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसी डेस्कटॉप साइट पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद अपने चैनल पर आ जाना है, आकर अपने चैनल के वीडियो में चले जाना है और उस वीडियो को, उस short video को ओपन कर लेना है जिस short video पर आप जो है अपने चैनल लॉन्ग वीडियो को लिंक करना चाहते हो। तो गाइस उसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपनी short video में, तो यहाँ पर मेरा एक short video, हम इसी वीडियो में जो है क्लिक करेंगे। टैप करते ही ये short video जो है एडिट मोड में आ जाएगा, कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर देखिए जब इस तरह से ओपन हो जाएगा, यहाँ पर आपको साइड में एक ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर वीडियो के नीचे आपको यहाँ पर यहाँ वीडियो दिखेगा, यहाँ पर आपकी विजिबिलिटी दिखेगा, रेस्ट्रिक्शन, ठीक उसी रेस्ट्रिक्शन के नीचे आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा रिलेटेड वीडियो। आपको ये जो रिलेटेड वीडियो दिख रहा है, इसी रिलेटेड वीडियो में यहाँ जो पेंसिल का आइकॉन दिख रहा है, इसी पेंसिल वाले आइकॉन पे आपको क्लिक कर लेना है। जब आप इस पे क्लिक करोगे तो आपके चैनल पर जितना सारा वीडियो है वो सभी वीडियो यहाँ पर आ जाएगा। अब आप जिस वीडियो को लिंक करना चाहते हो अपने short video के साथ, उस वीडियो को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपकी वो वीडियो नहीं आ रहा है तो यहाँ पर आपको सर्च ऑप्शन मिलेगा, आप इस पे अपनी वीडियो के टाइटल को सर्च कर लीजिए, वो यहाँ पर आ जाएगा। आने के बाद जो भी वीडियो लिंक करना चाहते हैं उस वीडियो को यहाँ से जो है सिलेक्ट कर लीजिए। जब आप सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पर जो है वो वीडियो देखिए, यहाँ पर क्लिक करते ही यहाँ पर वो वीडियो आ चुका है। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर ऊपर में आपको सेव का ऑप्शन मिलेगा, ये जो सेव का ऑप्शन है आपको इसी सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जब आप इसे सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपकी वीडियो जो है लॉन्ग वीडियो जो है short video के साथ सेव हो जाएगा। और आपकी वीडियो जो है जब भी कोई short video को वॉच करेगा और उस पे सब्सक्रिप्शन बटन, Subscribe Button के पास आपकी ये लॉन्ग वीडियो आ जाएगा और वहां से क्लिक करके वो सीधे रिडायरेक्ट होकर आपकी लॉन्ग वीडियो में आ जाएगा। इससे दोस्तों आपके चैनल के short video के जरिए ही अपने चैनल के 4000 घंटे की watch time को आप आसानी से कंप्लीट कर पाओगे। तो गाइस बस इस वीडियो में बस इतना ही आपको कहना था। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हो इस वीडियो के comment में comment करके जरूर बताना। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.